hanuman ji का प्रताप चारों युगों में रहा है और आगे भी रहेगा क्योंकि यह अजर अमर है। उन्हें अमरत्व का वरदान मिला हुआ है। वे जब तक चाहे इस शरीर में रहकर इस धरती पर मौजूद रह सकते हैं। शरीर के इस भाग पर आज ही बांधे एक kala dhaga. यशोदा माँ ने भी पहनाया था श्री कृष्ण को kala dhaga, शिव को है समर्पित kala dhaga. शिव जी की कृपा से, जगदम्बा की कृपा से, शनि महाराज की कृपा से, hanuman ji की कृपा से घर में धन धान्य के भंडार भर जाएंगे। अकुल धन और नौ निधियों के स्वामी धन के अधिपति कुबेर जी धन संपत्ति का वरदान देंगे। आपकी हर मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। धन, ऐश्वर्य, सुख, समृद्धि, यश, वैभव, कीर्ति, उत्तम फल पाकर आप सधन सफल इंसान बन जाएंगे। kala dhaga आपको कहीं भी मिल जाएगा। अमीर, गरीब, फकीर, निर्धन, जात पात, ऊंच नीच, अनपढ़, अंग्रेज सभी लोग पहनते हैं। kala dhaga बड़ी आसानी से मिल जाता है। kala dhaga उद्योगपति, बड़े बड़े बिजनेसमैन, बिजनेस वुमेन सभी लोग पहनते हैं। kala dhaga कैसे पहनना है वह हम आपको इस video में बताएंगे। मंगलवार के दिन kala dhaga कैसे बांधे और शरीर के किस हिस्से में बांधे। भारतीय संस्कृति में काले धागे का विशेष महत्व है। यह न केवल एक धार्मिक प्रतीक है, बल्कि इसे नकारात्मक ऊर्जाओं और बुरी नजर से बचाव का उपाय भी माना जाता है। काले धागे को मंगलवार के दिन बांधने की परंपरा हिंदू धर्म में गहरी आस्था और विश्वास से जुड़ी हुई है। इस video में हम जानेंगे कि मंगलवार के दिन kala dhaga कैसे बांधा जाता है, शरीर के किस हिस्से में इसे बांधा जाता है और इससे जुड़ी मान्यताओं और कहानियों के बारे में। सबसे पहले जानते हैं काले धागे का क्या महत्व है। काला रंग हिंदू धर्म में रक्षा का प्रतीक माना जाता है। यह बुरी शक्तियों और नकारात्मक ऊर्जा को दूर रखने में सक्षम माना जाता है। काले धागे को विशेष मंत्रों से अभिमंत्रित करके बांधा जाता है ताकि वह व्यक्ति को बुरी नजर और दुष्ट शक्तियों से सुरक्षित रख सके। इसके अलावा यह भी माना जाता है कि काले धागे में सकारात्मक ऊर्जा को बनाए रखने की शक्ति होती है, जो व्यक्ति के जीवन में शांति और समृद्धि लाती है। अब जानते हैं कि मंगलवार के दिन kala dhaga क्यों बांधा जाता है। मंगलवार का दिन हिंदू धर्म में भगवान hanuman का दिन माना जाता है। भगवान hanuman को सभी प्रकार की बुरी शक्तियों और नकारात्मक ऊर्जा से रक्षा करने वाले देवता के रूप में पूजा जाता है। इसलिए मंगलवार को kala dhaga bandhne से व्यक्ति को भगवान hanuman की कृपा प्राप्त होती है, जो उसे जीवन की सभी विपत्तियों और कष्टों से बचाती है। इसके अलावा मंगलवार का दिन मंगल ग्रह से भी जुड़ा हुआ है, जिसे ज्योतिष में क्रूर ग्रह माना जाता है। मंगल ग्रह के प्रभाव से उत्पन्न होने वाली नकारात्मकताओं से बचने के लिए भी kala dhaga bandhna लाभकारी माना जाता है। यह ग्रह की अशुभ दृष्टि को शांत करने और उसके नकारात्मक प्रभावों को कम करने में मदद करता है।
अब आगे जानते हैं कि kala dhaga कैसे बांधा जाता है। kala dhaga बांधने की प्रक्रिया में कई महत्वपूर्ण पहलू होते हैं जिनका ध्यान रखना आवश्यक है। पहला है सही धागे का चुनाव करना। सबसे पहले शुद्ध और पवित्र काले धागे का चुनाव करें। यह धागा मंदिर से लाया जा सकता है या फिर किसी धार्मिक अनुष्ठान में अभिमंत्रित करवा सकते हैं। ध्यान दें कि धागा पूरी तरह से काला हो और उसमें कोई अन्य रंग मिश्रित न हो। दूसरी बात है मंत्र उच्चारण करना। kala dhaga bandhne से पहले उसे भगवान hanuman के मंत्रों से अभिमंत्रित करना आवश्यक होता है। ओम ह हनुमते नमः मंत्र का 108 बार उच्चारण करके धागे को अभिमंत्रित किया जा सकता है। इससे धागे में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। तीसरा है धागे को बांधना। अभिमंत्रित काले धागे को मंगलवार के दिन सूर्योदय के समय या hanuman ji की पूजा के बाद बांधा जाता है। इसे बांधते समय भगवान hanuman से सुरक्षा की प्रार्थना करें और अपनी मनोकामना को पूरा करने की कामना करें। धागा बांधते समय तीन, पाँच या सात गांठें लगाई जा सकती हैं, क्योंकि यह संख्या शुभ मानी जाती है। आप चाहे तो गांठ बांधते समय अपने समस्याओं को बताते हुए hanuman ji से समस्याओं का निराकरण करने की विनती कर सकते हैं। अब जानते हैं शरीर के किस किस हिस्से में kala dhaga बांधा जाता है। kala dhaga शरीर के विभिन्न हिस्सों में बांधा जा सकता है और यह व्यक्ति की आवश्यकता और समस्या के अनुसार तय किया जाता है। यहाँ कुछ प्रमुख स्थान बताए गए हैं जहाँ kala dhaga बांधा जाता है। पहला है दाहिने हाथ की कलाई में। दाहिने हाथ की कलाई में kala dhaga बांधना सबसे सामान्य और प्रचलित तरीका है। यह व्यक्ति को बुरी नजर और नकारात्मक ऊर्जा से बचाने के लिए सबसे प्रभावी माना जाता है। दाहिने हाथ की कलाई में बांधा गया धागा शुभ फल प्रदान करता है और व्यक्ति को सकारात्मक ऊर्जा से भरपूर रखता है। दूसरा है गले में धारण कर सकते हैं। काले धागे को गले में धारण करने से व्यक्ति की स्वास्थ्य समस्याएं दूर होती हैं और वह मानसिक रूप से मजबूत बनता है। गले में बांधा गया kala dhaga व्यक्ति को बुरी आत्माओं और नकारात्मक प्रभावों से बचाता है। इसे गले में लॉकेट की तरह पहनने से भी सकारात्मक प्रभाव मिलता है। तीसरा है कमर में बंधना। काले धागे को कमर में बांधने से व्यक्ति को धन की प्राप्ति होती है और उसकी आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। इसके अलावा इसे कमर में बांधने से शरीर में ऊर्जा का संतुलन बना रहता है और व्यक्ति को शारीरिक समस्याओं से मुक्ति मिलती है। चौथा है टखने पर। काले धागे को टखने पर बांधने से व्यक्ति को यात्रा में सुरक्षा मिलती है और अनजान खतरों से बचाव होता है।
इसे बांधने से शरीर की ऊर्जा का प्रवाह बेहतर होता है और व्यक्ति को जीवन में स्थिरता मिलती है। kala dhaga पहनना भारतीय परंपरा में एक सुरक्षा उपाय माना जाता है, जो बुरी नजर, नकारात्मक ऊर्जा और अदृश्य बाधाओं से बचाने के लिए उपयोग किया जाता है। यह विशेष रूप से बच्चों और नवजात शिशुओं के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि उन्हें बुरी नजर से बचाने के लिए काले धागे का उपयोग किया जाता है। kala dhaga शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक सुरक्षा प्रदान करता है। इसे पहनने से नकारात्मक शक्तियों जैसे बुरी नजर, तंत्र मंत्र और बुरी आत्माओं का प्रभाव कम होता है। इसके अलावा इसे पहनने वाले व्यक्ति के आत्मविश्वास और साहस में वृद्धि होती है, जो जीवन में आने वाली चुनौतियों का सामना करने में सहायक हो सकता है। धार्मिक और ज्योतिषीय मान्यताओं के अनुसार kala dhaga शनि और राहु ग्रहों के अशुभ प्रभाव को कम करने में मदद करता है। इसे पहनने से आर्थिक समस्याओं, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों और अन्य जीवन की कठिनाइयों से बचाव मिल सकता है। अतः kala dhaga न सिर्फ एक सांस्कृतिक प्रतीक है, बल्कि यह सुरक्षा और शुभता का भी प्रतीक माना जाता है। हालांकि इसका वैज्ञानिक आधार नहीं है, लेकिन विश्वास के अनुसार यह व्यक्ति को मानसिक शांति और सुरक्षा प्रदान करता है। kala dhaga पहनने की परंपरा विभिन्न संस्कृतियों और धर्मों में पाई जाती है और इसे विभिन्न कारणों से धारण किया जाता है। यह धागा आमतौर पर बुरी नजर से बचाने, नकारात्मक ऊर्जा से रक्षा करने और अच्छे भाग्य के लिए पहना जाता है। kala dhaga कोई भी व्यक्ति पहन सकता है, चाहे वह महिला हो या पुरुष, बच्चा हो या वयस्क। हिंदू धर्म में kala dhaga विशेष रूप से बच्चों के लिए बहुत प्रचलित है, ताकि उन्हें बुरी नजर और नकारात्मक शक्तियों से बचाया जा सके। इसके अलावा कुछ लोग इसे धार्मिक आस्था के प्रतीक के रूप में या किसी विशेष पूजा या अनुष्ठान के बाद पहनते हैं। ध्यान रखना चाहिए कि kala dhaga पहनने का उद्देश्य पूरी तरह से व्यक्ति की व्यक्तिगत आस्था और मान्यताओं पर निर्भर करता है। कुछ लोग इसे केवल एक फैशन के रूप में भी पहनते हैं, जबकि अन्य इसे आध्यात्मिक या धार्मिक महत्व के कारण धारण करते हैं। सामान्यतः यह माना जाता है कि kala dhaga सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाता है और नकारात्मकता को दूर करता है, जिससे व्यक्ति को मानसिक और शारीरिक रूप से सशक्त महसूस होता है। अंत में निष्कर्ष यह आता है कि kala dhaga हिंदू धर्म में एक महत्वपूर्ण प्रतीक है, जो व्यक्ति को नकारात्मक ऊर्जाओं और बुरी नजर से बचाने के लिए बांधा जाता है। इसे मंगलवार के दिन बांधने की परंपरा भगवान hanuman की कृपा प्राप्त करने और मंगल ग्रह के नकारात्मक प्रभावों से बचाव के लिए की जाती है।
kala dhaga दाहिने हाथ की कलाई, गले, कमर या टखने पर बांधा जा सकता है और इससे व्यक्ति को मानसिक, शारीरिक और आर्थिक लाभ प्राप्त होते हैं। इस प्राचीन परंपरा को अपनाकर व्यक्ति अपने जीवन को खुशहाल और सुरक्षित बना सकता है। यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखें। धन्यवाद।